नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूं। तो super dancer chapter 4 में अब नया ट्विस्ट आया है दोस्तों, क्योंकि शिल्पा शेट्टी जो बहुत ही फेमस जज हैं, सीढ़ी के साथ जानी जाती हैं, झटके के साथ जानी जाती हैं, मगर वो इस बार नहीं दिखाई दी एपिसोड में। उनकी जगह पे करिश्मा कपूर दिखाई दी। करिश्मा कपूर स्पेशल था, हो सकता है वो गेस्ट हो, हो सकता है वो जज हो, अगर वो आगे आती हैं एपिसोड में तो। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे इसी बेस पे, इन तीन जजेस के बेसिस पे जो टॉप 10 हैं जो हमारे इस हफ्ते के हैं, जो इस सैटरडे संडे जिन्होंने परफॉर्म किया है, और साथ में आपके कमेंट जिसकी तरफ जाते हैं वो भी इस रैंकिंग में शामिल होते हैं, वो भी इस राय में शामिल होते हैं कि किसको कौन सा नंबर मिलना है। तो दोस्तों शुरू करते हैं टॉप 10 का सिलसिला इस हफ्ते का, मगर पहले वही गुजारिश, जिन्होंने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है कृपया कर लीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। तो नंबर 10 से शुरू करते हैं सिलसिला। तो नंबर 10 पे है परी और पंकज। परी और पंकज ने एक ऐसा गाना चुना जो फुल रोमांटिक सॉन्ग है, आए हो मेरी जिंदगी में तुम बहार बन के। जी हाँ दोस्तों, और इस गाने को उन्होंने दादा पोती के प्यार के ऊपर किया, बहुत तारीफ हुई, बहुत बढ़िया काम किया परी ने और पंकज ने। तो इनको देते हैं हम नंबर 10। दुनिया में आए हो तो लव कर लो। जी हाँ दोस्तों, दुनिया में आए हो तो प्यार कर लो, लव कर लो। इसी गाने को दिखाया अनीश और आकाश ने, बहुत बढ़िया किया अनीश ने, क्योंकि अनीश अब दिन ब दिन ग्रो होता जा रहा है, उसकी जो परफॉर्मेंस है वो बढ़िया होती जा रही है। और यही बात कही थी किसने, अनुराग सर ने। जी हाँ दोस्तों, अनुराग ने यही बात कही कि तुम बेटा ग्रो करते जा रहे हो। तो इस ग्रोइंग कलाकार को हम देते हैं नंबर 9। नंबर 8 पे अमित और अमरदीप की जोड़ी आती है, जो बहुत ही बढ़िया परफॉर्मर हैं, और अमरदीप की कोरियोग्राफी और अमित डांस कर रहे हों तो क्या ही बात हो जाती है। और ऐसा ही कुछ जजेस ने भी फील किया। गीता ने वही जो ऑल जेस्चर जो वो करती हैं, बो डाउन होती हैं, बहुत प्यार देती हैं, और साथ में ये भी कहती हुई नजर आती हैं कि बड़े कलाकारों से खड़े होकर बात करनी चाहिए, क्योंकि वो बहुत इंप्रेस होती हैं इस परफॉर्मेंस से। तो बाकी करिश्मा कपूर भी बहुत खुश हुई, क्योंकि गाना ऐसा था, भोली सी सूरत। जी हाँ, गाना ऐसा स्लो गाना था, मगर उसके ऊपर इतना अच्छा उन्होंने डांस किया, जो बढ़िया वाला उन्होंने मूव्स दिखाए, उससे बहुत इंप्रेस थे सबके सब लोग। अनुराग भी बहुत खुश हुए। तो इनको हम देते हैं नंबर 8।
फूलों सा चेहरा तेरा। जी हाँ दोस्तों, पृथ्वी और शुभनील, जी हाँ, ये ऐसी जोड़ी है जो लिरिकल डांस करते हैं मगर उसमें इतनी जान डालते हैं, इतनी छोटी-छोटी बीट्स को पकड़ते हैं। गाना स्लो हो, गाना फास्ट हो, गाना मीडियम हो, रिदम कोई भी हो, बट इनकी जो, अ, लिरिक्स हैं, इनके जो कोरियोग्राफी की लिरिक्स हैं, जो शुभनील की है, जो पृथ्वी का उसके ऊपर एग्जीक्यूशन है, बहुत ही बढ़िया होता है। और ये गाना जिस तरह कंसीव किया शुभनील ने और बहुत अच्छे से किया, उसको हम लोग बिल्कुल दाद देते हैं, उसकी तारीफ करते हैं, क्योंकि करिश्मा कपूर इमोशनल हो गई, उनका बचपन से लेके पैदा होने से उनकी जो जवानी, शादी, सब सफर उन्होंने इसमें दिखा दिया कुछ ही मिनटों में। बहुत ही बढ़िया था, सब लोग बहुत खुश हुए, अनुराग भी बहुत खुश हुए, मैजिकल परफॉर्मेंस का नाम दिया गया, गीता भी परफेक्ट और बहुत सारी चीजें उन्होंने बोली। तो इसलिए इनकी परफॉर्मेंस को जो हम लोग लेके आते हैं नंबर सात के ऊपर। अब बारी आती है उस क्लासिकल जोड़ी की जिनको अब क्लासिकल जोड़ी का नाम दे दिया गया है, यानी कि प्रतीति और श्वेता। प्रतीति और श्वेता ने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस की दोस्तों। उन्होंने दो नदियों का कॉन्सेप्ट बनाया और वो दो नदियां जो बाद में गंगा नदी का रूप लेती हैं। बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस थी, बहुत ही कह सकते हैं मैसेज वाली परफॉर्मेंस थी, जिसको लेके सब खुश हुए। मुझे भी बहुत अच्छी लगी ये परफॉर्मेंस, अमेजिंग थी और बहुत बड़ा, अ, जो है comment मिला उनको गीता की तरफ से कि जैसे आपने ये संगम दिखाया है वैसे भी, वैसे ही आपका भी संगम बहुत अच्छा है प्रतीति और श्वेता का। तो हम इस जोड़ी को लेके आते हैं नंबर छह के ऊपर। नंबर पांच पे आते हैं संचित और वर्तिका। दिल तो पागल है, दिल दीवाना है। जी हाँ दोस्तों, दिल तो पागल है ये गाने पे उन्होंने परफॉर्म किया और स्टैंडिंग ओवेशन तो मिलता ही मिलता है संचित को, क्योंकि वो ऐसे डांसर हैं, इसलिए उनको super dancer, सुपरस्टार भी कहा जाता है। और यहाँ पे करिश्मा कपूर इतनी खुश हो गई कि उन्होंने गीता के जेस्चर कर डाले और उन्होंने ये भी गीता का डायलॉग बोल दिया, बड़े कलाकारों से खड़े होके बात करनी चाहिए, और सब उन्होंने कर दिया। और अनुराग भी बहुत खुश हुए, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस कहा और वर्ड्स उनको मिले ही नहीं। तो इस जोड़ी को हम देते हैं नंबर पांच। नंबर चार पे अर्शिया और अनुराधा। मणिपुरी के साथ उन्होंने कुछ डांस फॉर्म्स मिक्स किए और बहुत ही बढ़िया वाली शकुंतला की स्टोरी उन्होंने परफॉर्म की स्टेज के ऊपर। अनुराधा जो जानी जाती है स्टोरी टेलर में, क्योंकि अपने डांस के थ्रू, अपनी कोरियोग्राफी के थ्रू वो इतनी अच्छी स्टोरी बता देती हैं कि लोग मंत्रमुग्ध हो जाते हैं बैठे-बैठे, उनको लगता है कि स्टोरी और आगे चलनी चाहिए थी। तो अनुराधा और अर्शिया ने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस की, उनको कप मिले, उनको बहुत ही प्यार मिला, बहुत तारीफें मिली, इसीलिए उनकी जोड़ी आती है नंबर चार के ऊपर।
करिश्मा कपूर के ऊपर एपिसोड था और करिश्मा कपूर के गाने थे और सबसे ज्यादा उनके गाने जो मशहूर थे वो राजा हिंदुस्तानी फिल्म के गाने थे। इसीलिए ये गाना जो नीरजा और भावना ने किया पेश, वो गाना भी राजा हिंदुस्तानी से था, परदेसी परदेसी जाना नहीं। जी हाँ दोस्तों, बढ़िया डांस किया, बहुत ही बढ़िया। उन्होंने जिस तरह से इस गाने को जैसे कॉस्ट्यूम और जैसा उन्होंने हाव भाव दिखाए, तारीफ के काबिल थे और बिल्कुल भी अपनी फॉर्म को ना छोड़े हुए बड़े ही प्यार से कन्वे कर दिया कि इनसे अच्छी डांसर और इनसे अच्छी कोरियोग्राफर कोई नहीं हो सकता है। बहुत तारीफें मिली, सीढ़ी मिली, कप टूटे, सब कुछ हुआ। आजकल कप तोड़ना बंद कर दिया है अनुराग सर ने, बहुत अच्छा किया उन्होंने, कप तोड़ने की जगह कप गिफ्ट करना शुरू कर दिया है, तो बढ़िया है। तो ये प्रथा शुरू हो गई है, बहुत बढ़िया है। और नीरजा और भावना की इस प्यारी परफॉर्मेंस के लिए इन सब तारीफों के साथ, आपके कमेंट्स के साथ इस जोड़ी को हम रखते हैं नंबर तीन के ऊपर। नंबर दो पे आती है अंशिका और आर्यन की जोड़ी। ये एक ऐसी जोड़ी बन गई है दोस्तों कि इनका डांस देखने में मजा आता है। ऐसा नहीं लगता कि एज गैप है या ऐसा है, कभी-कभी अंशिका बड़ी लगती है, कभी-कभी आर्यन छोटे लगते हैं। तो बहुत ही बढ़िया उन्होंने what is your mobile number के ऊपर डांस किया, स्टैंडिंग ओवेशन तो मिलना ही था। और करिश्मा ने कहा कि मैं इस परफॉर्मेंस को बिल्कुल नहीं भूल सकती हूँ, बहुत ही पावरफुल डांसर्स हैं। और दोस्तों साथ में उन्होंने बख्शीश भी दी अंशिका का और ये कहा कि हम भी जब बहुत अच्छा डांस करते थे तो हमारे बड़े, हमारे कोरियोग्राफर सरोज खान हमें बख्शीश देते थे। गीता ने भी बहुत प्रेज की, अंशिका है ही प्रेज के काबिल। कप मिले, सीढ़ी पे चढ़ी, सब कुछ हुआ। और अंशिका और आर्यन की इस जोड़ी को हम रखते हैं नंबर दो के ऊपर। नंबर वन पे है दोस्तों छोटा पैकेट। जी हाँ, ईशा, ईशा और सोनाली की जोड़ी। जब से सोनाली आई है ईशा की गुरु बनके, तब से ईशा की जो परफॉर्मेंस है दिन ब दिन इंप्रूव होती जा रही है। हर बार वो डिफरेंट फॉर्म के साथ आती हैं और परफेक्टली फॉर्म करती हैं। यही देख के सब जजेस भी हैरान थे। और इस एपिसोड में उन्होंने ये शेयर किया कि हमने जब ये फैसला लिया था ईशा को इस शो में लाने का, इस रेस में शामिल करने का, तब बहुत सारे लोगों का कहना था कि ये क्यूट दिखती है इसलिए हमने इस शो पे लिया है, मगर ईशा ने हमारी लाज रख ली, वो बहुत अच्छी डांसर बनती जा रही है। जिस तरह उन्होंने ये डांस किया, बैले डांस किया, वो भी बहुत बढ़िया था इस बार का, इसीलिए ईशा को बहुत तारीफ मिली, कप भी मिले, सीढ़ी भी मिली और बहुत प्यार मिला गीता से, अनुराग से और करिश्मा से। और हम भी उनको बहुत सारा प्यार देते हुए रखते हैं नंबर वन के ऊपर। ये थी दोस्तों इस हफ्ते की टॉप टेन की रैंकिंग। आपको कैसी लगी comment कीजिए और देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.